नमश्कार दोस्तो स्वागत आपका हमारे चैनल नौलिज साथी पर दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि अभी हम अपनी एक सीरीज चला रहे हैं जिसमें हम अलग-अलग हेल्थ केर वाडीज को और उनके द्वारा दी जाने वाली अक्रेडिटेशन सर्विसिस के बारे में बा बात कर चुके हैं अगर आपने अभी तक हमारी वीडियो नहीं देखी हैं तो आप उपर आई बटन पर जाकर हमारी इस प्लेलिस्ट को देख सकते हैं और इन बॉडिज से जोड़ी अपनी नौलिज को बढ़ा सकते हैं दोस्तों हमारे पिछले वीडियो में हमने बात की ए लोग जानते हैं या फिर सिर्फ वो लोग जानते हैं जो रेगुलर्ली एन बीच कंसर्टेशन में एक्टिव हैं साल 2014 में दोस्तों एन बीच ने अपना ये प्रोग्राम लांच किया था क्लिनिकल आउटकम्स पेशेंट सेफटी और सैटिसफेक्शन को बढ़ाने के लिए हॉस्पीटल के सामने दोस्तों कई सारे चैलेंजिस आते थे जैसे की नर्सिस की कमी, नर्सिस का डिफरेंट लेवल्स पर इंगेजमेंट चाहें आप बात करें बैट साइट की या फिर आप बात करें मैनेजमेंट में या फिर कुछ अधर एक्टिविटीज में जहां पर की डिमांड जादा थी जैसे की कॉलिटी इंप्रूब्मेंट में, डेटा कलेक्शन में या फिर रिपोर्टिंग में तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं नर्सिंग एक्सलेंस सर्टिफिकेशन की हमारे इस वीडियो में लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल क को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए साथ ही पास बने बैल आइकन के बटन को भी दवाईए जिससे की आपको हमारी आने वाली वीडियो मिशना हो और आपको आई बटन पर जाकर हमारी वीडियो को ना देखना पड़े दोस् नर्सिंग एकसलेंस स्टेंडर्स को फ्रेम किया और गाइड़ Dame को बनाया जिससे कि एक हेल्फ एर्ग केर औरग्याईशन में दी जा रहा ही नर्सिंग सर्विस्ष को test कया जा सके दोस्तों नर्सिंग स्टेंडर्स का फर्स्ट अडिशन चैप्竟र्स में डिवाईड़िड जिन में शामिल है nursing resource management, nursing care of patient, management of medication, education, communication and guidance, infection control practices, empowerment and governance and nursing quality indicators. दोस्तो इस certification से होने वाला अगर हम benefits की बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, यह continuous दोस्तो quality improvement को बढ़ाता है, nursing care, safe, effective और competent बनाता है हमारी nurses को. professional nursing practices को regulate करता है, guide करता है और promote करता है, साथ ही community में दोस्तो आपके center को लेकर confidence को बढ़ाता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग treatment के लिए आपके hospital या center की ओर बढ़ते हैं. दोस्तो nursing care के लिए nurse administrators और supervisors को guideline भी provide करता है, जिसको follow करके वो अपने work को अच्छे से कर पाते हैं. इसमें दोस्तो सबसे ज़्यादा benefit होता है hospital के nursing और paramedical staff को, certification को लेते हैं NABH की ओर से तो सबसे ज़्यादा satisfied जो होते हैं वो आपके healthcare workers होते हैं, क्योंकि दोस्तों ने लगतार सीखने को मिलता है, एक अच्छा environment मिलता है और leadership skills दोस्तों उनके अंदर आते हैं, साथी उनके क जाता है, knowledge को बढ़ाता है, और competencies को बढ़ाता है, जिसके चलते पूरी team दोस्तों systematic way में काम करने लगती है और accountable हो जाती है अपने working के लिए, जिन में शामिल हैं दोस्तों हमारे सभी staff जैसे की nurses, medical staff और paramedical staff, अब सवाल उठता है कि certification program के लिए कौन apply कर सकता है, तो इसका ज hospital हो या फिर nursing home हो, दोस्तों nursing excellence certification के लिए apply करने के लिए, hospital या care center को कुछ practices को follow करना जरूरी होता है, क्या है ये practices, तो दोस्तों आपका hospital अभी work कर रहा हो, यानि कि active हो, आप patient services provide कर रहे हो, आपने दोस्तों कम से कम 3 महीने तक NBH के standards को अपने hospital में या center पर practice किया हो, implement किया हो और organization दोस्तों जो भी action ले रही हो, वो NBH की guidelines के basis पर ले रही हो, अगर दोस्तों आप 3 महीने से NBH के standards पर functioning कर रहे हैं, और उन्हें follow कर रहे हैं, तो इसके बाद दोस्तों आपको nursing excellence program के लिए online apply करना होता है, इस NBH की website पर, दोस्तों सबसे बहले आपको अपने hospital या care center प follow करना होता है, उसके बाद दोस्तों NBH certificate के लिए NBH की website पर जाकर आपको apply करना होता है, apply आप कैसे कर सकते हैं दोस्तों, तो apply आप online कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको दोस्तों NBH के standards को purchase करना होगा implement करने के लिए, purchase भी दोस्तों आप website से कर सकते हैं, जिसका cost है 1500 र requirement होगी जैसे कि आपको इस नया email ID बनाना होगा या register करना होगा, nursing excellence certification को अब choose करना होगा, इसके बाद दोस्तों NBH आपकी email ID और password को activate कर देगा, जिसको आप बाद में कभी भी login करने के लिए use कर सकते हैं, apply करने का दोस्तों एक process रहता है, क्या होता है वो process, तो आप दोस्त application form को भरना होता है, अपने documents को submit करना होता है और application fee को submit करना होता है, third step में दोस्तों यहाँ पर acknowledgement आपको मिल जाता है, एने बेच की ओर से, जिसके बाद दोस्तों आपको एक assessment होता है, जो कि on-site, remote, desktop या hybrid, वो option दोस्तों आपके पास रहेगा कि आप उस assessment को किस तरह से कराना वो भी hospital में आपके missing था, या जिस action को लेने की जरूवत है, वो आपको दोस्तों बताया जाता है, जो इसको आप corrective action और preventive action के नाम से जानते हैं, तो उन actions को दोस्तों आपको complete करना होता है, उसके बाद फिर आपको submit करना होता है NABH को, जब दोस्तों आप corrective action और preventive action ले ल package का वो आपको मिल जाता है, जिसका आप use कर सकते हैं, बात में दोस्तों आपको certificate के लिए renew कराना होता है, renew दोस्तों आपको कम से कम 6 महीने पहले कराना होता है, जब आपका time expire होने वाला होता है, तो इस तरह से दोस्तों ये आपका process काम करता है certification के लिए, अब दोस्तों हम बात करें certification की fee क्या होती है तो यहां पर जैसा कि आप अपनी screen पर देख पा रहे हैं दोस्तो general brochure के लिए दोस्तो कोई भी cost नहीं होता है website पर जाकर आप देख सकते हैं अगर आप standards को purchase करना चाहते हैं nursing excellence के तो उसका पंदरा सुरुपए cost होता है जिसके hard copy आपको मिल जाती है उसके अलावा दोस्तो कितना charge होगा NABH का वो depend करेगा आपके bed size पर यानि कि hospital का bed size क्या है मालीज अगर आपका hospital 10-30 bed का है और एक दिन के लिए एक ही यहां पर assessor आ रहा है आपके assessment के लिए तो आपका cost होगा दोस्तो 25,000 रुपए application का जिसमें आपका annual fee भी 25,000 ही रहेगा दोस्तो महीं दोस्तो अगर हम बात करें आपका hospital 31-100 bed का हो और दो लोग आ रहे हो दोस्तो assessment के लिए एक दिन के लिए तो यहां पर आपका cost होगा 45,000 रुपए application fee का और annual जो आपका fees जाएगा वो भी दोस्तो 45,000 रुपए जाएगा 100 bed से लेके 350 bed का दोस्तो अगर hospital हो और चार लोग दोस्तो अगर आपके यहां पर आते हैं assessment के लिए दो दिन के लिए तो यहां पर दोस्तो आपका cost होगा 55,000 रुपए application fee का वहीं आपका annual fee भी दोस्तो 55,000 ही रहेग वही 351 से उपर अगर 351 से जादा bed का आपका hospital है तो six man day यहां पर आपको मिलेंगे दोस्तो यहां पर cost होगा आपका 65,000 रुपए और annual fee भी दोस्तो आपकी 65,000 ही रहेगी अब यहां पर दोस्तो कुछ important बाते हैं जो आपको याद रखनी होंगी जिन में शामिल है कि दोस्तो जो आपका fee होगा hospital का उसमें दोस्तो traveling expense, lodging, boarding of assessor यह सारे expense count नहीं होंगे सभी expenses दोस्तो hospital को bear करने होंगे यानि कि जो भी assessor आये का दोस्तो आपके assessment करने के लिए उसके जो boarding charges होंगे, travel charges होंगे वो दोस्तो आपको bear करने होंगे hospital के तौर पर 10% का दोस्तो आपको discount भी यहां पर मिल जाएगा अगर hospital दो साल की अपनी installment एकी बार में pay कर देते हैं दोस्तो भी कुछ guidelines ने दी हैं जिनको follow करना आपको बहुत जरूरी हो जाता है दोस्तो अगर लोगों का किसी भी तरह से misuse होता है यानि कि एने बीच का logo आप किसी भी गलत तरीके के लिए use करते हैं या for any wrong means तो वहाँ पर दोस्तो कोई action लिया जा सकता है एने बीच की अब दोस्तो एक बहुत ही जरूरी चीज किन activities को करने से आपका एने बीच का certificate terminate हो सकता है यानि कि एने बीच में दोस्तो कुछ conditions बताई हैं अगर जिनको आप करते हैं या ऐसा पाया जाता है आपके hospital में तो दोस्तो आपके एने बीच का certification terminate हो सकता है और आपसे एने certification मान लिजे अगर आपने जो अपना fee है वो time पर pay नहीं किया और वो delay हो जाता है आपको email मिलने के बाद भी या फिर दोस्तो कोई adverse action आपके against लिया जाता है किसी regulatory body की तरफ से मान लिजे hospital में कुछ पाया जाता है जिसके चलते hospital पर किसी भी तरह का कोई action लिया जाता है जो law abiding है या against the law है तो वहां उस case में भी दोस्तो ने भी एच का certification आप से चिन सकता है पेशन्ट सेफटी को लेके दोस्तो बहुत जादा serious कुछ incident आप होस्पिटल में होता है तो उसके चलते भी यहां पर certificate terminate होने के chances रहते हैं उसके अलावा अगर आप ने भी एच के standards को follow नही कर रहे हैं certification मिलने के बाद तो उस case में भी दोस्तों यहां पर आपका termination possible हो सकता है एक surprise visit करते हैं accreditation मिलने के बाद जब आप accreditation मिल जाता है तो साल में एक से जिएर साल के अंदर दोस्तों एक surprise visit करते हैं किसी भी hospital में यह देखने के लिए कि वहां पर standards को properly follow किया जा रहा है या नहीं तो ऐसे में अगर आपका hospital पाया जाता है कि वो एने भी एच के standards को follow नहीं कर रहा है तो उस case में आपके hospital का certification terminate किया जा सकता है दोस्तों अभी तक 21 hospital ने nursing excellence program के लिए apply किया है जबकि 136 hospitals को दोस्तों nursing excellence certification already मिल चुका है तो दोस्तों यह था हमारा वीडियो एने भी हम सारी जानकार यह आपके साथ share कर पाए अगर आपको लगता है दोस्तों वीडियो में हम कुछ और add कर सकते थे या किसी और topic पर दोस्तों आप वीडियो चाहते हैं तो हमें comment section में comment करके जरूर बताए हम कोशिच करेंगे दोस्तों उस topic के उपर वीडियो दाने की वीडिय कर दोस्तों आपके साथ